दादाजी, वो देखो, वह मिठाई बनाने वाले की दुकान है। हमें मिठाई दिलाओ ना।
हाँ दादाजी, मिठाई खाकर हम वहाँ जाएँगे जहाँ पुस्तकें रखी जाती हैं।
अच्छा चलो दिलवाता हूँ, लेकिन एक बात बताता हूँ। तुमने एक व्यक्ति और स्थान को बताने के लिए अनेक शब्द प्रयोग किए। तुम्हें बताता हूँ कि इन अनेक शब्दों के स्थान पर केवल एक शब्द द्वारा इनकी पहचान की जा सकती है। जैसे मिठाई बनाने वाले को हलवाई कहते हैं और जहाँ पुस्तकें रखी जाती हैं उस स्थान को पुस्तकालय कहते हैं। देखा मित्रों आपने, दादाजी ने चंदन और जया को अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द के प्रयोग के बारे में बताया। ऐसे अनेक स्थान एवं व्यक्ति होते हैं जिनके लिए अनेक शब्दों के स्थान पर केवल एक शब्द का प्रयोग कर जाना जा सकता है। आओ मैं तुम्हें कुछ लोगों एवं स्थानों के लिए प्रयुक्त होने वाले अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बताता हूँ। ऐसे शब्दों को अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं।
अनेक शब्द, एक शब्द। जो ईश्वर को मानता हो आस्तिक, जो ईश्वर को न मानता हो नास्तिक। जहाँ हम पढ़ने जाते हैं पाठशाला। व्यापार करने वाला व्यापारी, लालच करने वाला लालची। जो चित्र बनाता हो चित्रकार। मास में एक बार होने वाला मासिक। जिसके हृदय में दया हो दयालु। जो पढ़ा लिखा न हो अनपढ़। दूसरों का उपकार करने वाला परोपकारी। जो जल में रहता हो जलचर। घोड़े पर सवारी करने वाला घुड़सवार। शिकार करने वाला शिकारी। शहर में रहने वाला शहरी। गाँव में रहने वाला ग्रामीण। जो किसी से न डरे निडर। साल में एक बार होने वाला वार्षिक। जो श्रम करता हो श्रमिक। जो सत्य बोलता हो सत्यवादी। मूर्ति बनाने वाला मूर्तिकार। जो शाक सब्जी खाता हो शाकाहारी। भारत का रहने वाला भारतीय।